सरकार जंता को लाब पहुचाने के लिए हर संभब प्रयास करती है पर कई भ्रष्ट अधिकारियों के कारण लाखो लाख ही रुपे का हूँ योजना बरवाद हो जाता है सरकारी लाब से अचूते रह जाते हैं जंता ऐसा ही हाल आधित पूर वाट संख्या 19 में है जहां 18 लाग की जलापूरती योजना बेकार धूल फांक रही है आधित पूर वाट नमबर 29 में लाखों की लागत से डीप बोरिंग की गई है लाखों की लागत से फाइप लाइन बिचाने का काम भी वा है अंताथा पानी का कनेक्शन घर गर नहीं पहुंचाया गया और 18 लाग की योजना यहां धराशाई हो गई इस सम्मन में जन प्रदर्निधी का कहना है कि इस वाट के हर घर में औलरेडी सरकारी पानी का कनेक्शन है अब सवाल ये उठता है कि जब इस वाड में सरकारी पानी का already connection है तो फिर इस वाड में deep boring करने का क्या अर्थ था तो लगा के रखने हैं वहाँ ए है मोटर होगा लगा है तो ताला तो बंद करके रखना है एक चोली हम लोग दिये हैं 18 और 17 ये दोनों रोड के लिए लेकिन सभी लोग अभी connection नहीं लिये हैं इसमें मुस्किन से चार लोग ही connection लिये है तो चार लोग के लिए हम लोग हमेशा तो मोटर चालू नहीं कर सकते हैं अगर सब घर में connection हो जाता है एक meeting हो गई उसमें टीम बनेगी दस का छे का और ओ टीम को जिम्हबारी दी जाएगी कि भाई आप इस मोटर को एक घंटा सुबा एक घंटा साम चलाईगे लेकिन ऐसा अभी कोई लोग को इतना इंट्रेस्ट नहीं है इसमें कि हम लोग यहां से पानी लेना है साइज सबके घर में पानी मिल रहा हूँ आची बात है इसलिए अभी उसको हम लोग उतना यूज नहीं कर रहा है और जिसका जरूरी है जिसके घर में एकदम पानी नहीं है उसका घर भी देना जरूरी है अगर ऐसा आप बोल रहे हैं कि शरी बेकती को दिया जा रहा है तो बेकती को पानी के जरूर्फ होगा तब ही दिया गया होगा स्थानीय निवासियों के माने तो इस प्राजिक्ट में एक होटाले किये गए हैं क्योंकि जिस वाड में सरकारी वाटर कनेक्शन है तो फिर से उसी वाड में डिप बोरिंग करवाना किसी घोटाले की और ही इशारा करता है यहां तक कि डिप बोरिंग पर ताला भी लटक चुका है इस पार की गर्मी चुट्टी का आनन क्लास 10 और 11 के बच्चे नहीं उठा पाएंगे कारण जला शिक्षा धिक्षप ने से भी एसी बोर्ट के भी स्कूलों को आदेश दे दिया है कि गर्मी चुट्टी में अब क्लास 10 और 11 के बच्चों की पढ़ाई दी जाएगी कारण की शिक्षा के कुणबता में सुधार लाना और रिजल्ट बहतर करने को लेकर सरकार ने ये आदेश पारिद किया है और इस आदेश के बाद अब जम्शिक्पूर नहीं सराई के ला और चाईवासा जिले के स्कूलों में भी अब गर्मी की चुट्टी में पढ़ाई होगी हाला कि चात्र बम चात्राओं के लिए ये एक अच्छी खबर है आपको बता दे कि जारकर में कुलहान एक ऐसा शित्र है जहां मैट्रिक और इंटर में पढ़ने वाले चात्रों के रिजल्ट का प्रतिशत काफी कम हुआ है इसको देखते हुए रजसरकार ने पूरे रज में ये आदेश पारित किया है और अब इस आदेश का पालन भी शरू हो चुका है इतना ही नहीं प्रत्येक शनिवार और रविवार को भी क्लास 10 और 11 के बच्चों को पढ़ाया जाएगा साथी साथ सरकार ने ये भी आदेश पारित किया है कि अगर इस आदेश को किसी स्कूल में अभहेलना किया जाएगा तो स्कूल के प्रिंसिपल और शिक्षक पर कानोनी कारवाई की जाएगी जमशित पूर की सामाजिक संस्था नमन द्वारा वीर शहीद मंगल पांडे के शहादत दिवस पर उन्हें याद करते हुए श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया इस दौरान नमन संस्था के तमाम पदादिकारी उपस्तित थे अंग्रेज सेना में रहते हुए अंग्रेजों के खिलाग विद्रो का बिगुल फूखने वाले प्रथम स्वतंत्रता सेनानी वीर शहीद मंगल पांडे के शहादत दिवस के मौके पर अमर मंगल पांडे जी को सरदा सुमनत्मित करने के लिए जमसे कूलोह नजरी के बड़ी संख्या में लोगा जहाओ पस्तित थे उनको नमन किया उनका जो देश के अजादी के लिए जो उनका योगदान रहा उनको नमन किया उन्होंने जो कुर्वानी दी हम सबी के लिए उनके कुर्वानी को नमन किया ऐसे महान माता पिता जिनोंने ऐसे संतान को जनम दिया वैसे माता पिता को नमन किया वैसे परिवार को नमन किया शेहर में बढ़ रही पानी की किलत को धियान में रखते विए इसडियों ने तमाम सरकारी बदालिकारी तथा कॉर्परेट खराने के बदालिकारियों के साथ जलापूर्टे सुनिश्चित करने के मुद्दे पर विजार बे मर्च किया इन दिनों गेर कमपनी लाकों में भी शन पे जल संकर कहरा गया है लोग तरा ही माम कर रहे हैं समय अनुसार जल संकर से जूज रहे लोगों तक टैंकर की साहिता से पाने उपलग कराने समेश खराब पड़े चापकलों की मरमती की दिशा में युद दिस्तर पर काम शुरू करने का नर्देश इसजियो मनुरंजम से इने माधदों को दिया साथी कॉर्परेट घरादे के पड़ादी कारियों से जल संकर से जूज रहे इलाकों में टैंकर समय अनुसार भेजने का नर्देश भी जारी खिया गया अनसी इस जुट शुट सलाई अनुसार भी जारी परकनलपास प्लादीटारी एमशेटोर सारे लोगों के साथ बादिटी अगया और बैकक में उससे इचे इरिया को अगलों के द्वारा भी जारा गया जहां पेजल के समस्या होती है और वहां के पेजल के पहुचाने देखे सारे कंपनी परण से पैंड़ आपके लिए हम लोगों को पाधर रखती है हम लोग उसी निमें हम लोग बैठा की है तो इसमें जो समाज सेवी है और कुछ इंटर के बादर के जारा पाने प्लग कराने है जमशित पूर के MGM अस्पताल की बढ़ाली को लेकर कॉंग्रेस चाल सुत्री मांगो को लेकर जोधार प्रदर्शन किया साथी पार्टी के लोगों ने सरकार के विरोध में जंकर नारिवाजी भी की कॉंग्रेस नेता फिरोज खान ने कहा कि अस्पताल में बर्न वॉर्ड सहित तमाम जबों पर मरिजों के सुविधाओं का काफी अभाव है उन्होंने कहा कि जल्दी अस्पताल के स्थिद्धे में सुधान नहीं किया जाएगा तो पार्टी आगे उगर आंदूलन करेगी में और उसका इलाज के लिए आता तो गैस नहीं रहता है टंकी में क्योंकि मैं थोड़ा पढ़ा दिखा हूं हमने चेक कर लिया तो देखा गैसे नहीं बिचारी तड़क रही है तब बोलने के बाद एक घंटा के बाद गैस आता उसको लगा जाता है अगर जाता है? काम पर भिश्वास करती है? जमशित्पुर के इमजियम अस्पताल में एक मरीज के परिजण ने दूसरे मरीज के परिजण पर रुपे चोड़ी करने का रुप लगा कर अस्पताल में हंगा माख्या महिला ने युबग पर एक हजार रोपे चुराने का आरूप लगाया जिसके बाद मौके पर साक्षी थाना पुलिस पहुंची और युबग को फिरासत में लेकर थाना ले गई एसाई ने बताया कि दोनों के परिजन अस्पताल में भरती हैं महिला ने आरूप लगाया है कि दोनों को थाना ले जाया जा रहा है लिखित देने के बाद उचित कारवाई की जाएगी प्रेके बाद हम फर हाजिर हैं घटते जलस्तर एगंटी बोरी में आने वाली बेतहाशाख खर्च को ध्यान में रखते हुए आदितपुर नगर निगम वार्ट संख्या 31 के बाबा कुटी आश्रम के निवासियों ने पाइप लाइन से जलापूर्टी करने की मांग को लेकर नगर निगम अध्यक्ष के साथ शिष्टा चार मुलाकात की आदिपुर नगर निगम के वाट संख्या 31 बावापूर्टी आश्रम के निवासियों ने पेजलापूर्टी के संबन में आज नगर निगम अध्याक शिराधा सांडिल के साथ शिष्टा चार मुलापात की शिद्र के निवासियों ने जल संकट के स्थाई समाधान की मांगी इस बैठक में वाट संख्या 31 के पारश्यद मनुज राए भी उपस्दित थे वहिन नगर निगम अध्याक शिराधा सांजिल ने शिद्र के निवासियों से जलापूर्टी योजना से जोडने के लिए आविदन देने की बाते कही और अपने स्तर से हर संभव साहता उन्हें प्रदान करने का अश्वासन दिया एमजी न्यूस का असर दिख रहा है डिपी आरो अफिस के पास बने रिकॉर्ड रूम की सुरक्षा में लगे जवानों के लिए जहां कल तक फैन की वेवस्था भी नहीं थी एमजी न्यूस में इस खबर के प्रकाशन के बाद प्रशासन हरकत में आई और रिकॉर्ड रूम में फैन की वेवस्था बहाल कर दी गई एमजी न्यूज में हमने रिकॉर्ड रूम की सुरक्षा में बहाल जवानों की स्थिती से आपको रूबरू कराया था यहां इस भीशन गर्मी में जवानों के लिए फैन की विवस्थावी नहीं थी न्यूस टेलिकाच के बाद प्रशासन हरकत में आ गई और यहां तुरंद फैन लगाया गया इस से जवानों ने भी रिवाहत की सांस ली है कितना जवान यहां पर डूटी में है चार जवान है पंका अभी सब ठीक ठाक है कौन लगाया है पंका सरकारी स्कूलों के नव नूग शिक्षको के लिए आज से 10 दिवसीय ट्रेनिंग प्रोग्राम की शरवात हिंदोस्तान मित्र मंडल विध्याले में हुई थाल के दिनों में सरकारी स्कूलों के लिए शिक्षको के न्यूप्ती की गई थी आज गूलमूरी 10 नंबर 32 दिर्ट, हिंदोस्तान मित्र मंडल उच्च विद्याले में आज अप्रिल से इन 9 नियोक्त शिक्षकों के लिए प्रशिक्षन कारिक्रम का यूजन किया जा रहा है। दस दिवसिय प्रशिक्षन शिविर के तहट इन शिक्षकों को कई सारी जानकारिया प्रशिक्षकों द्वारा दी जाएगी। एजुकेशन सिस्टेम एबम छात्रों के साथ सचीक तालमिल के संबन में बारीकी से इन्हें जानकारी दी जा रही है। प्रशिक्षकों को अपना सकता है। कैसे वो नए तरीके से टीचिंग एजस्टों को है। नए नए इनोविटिव आइडिया के साथ में पारिय का सकता है। यहां के हम लोग बताने बाले है। साथ ही इनके मोटिवेशन के लिए और लीडर्शिप के लिए बहुत सारे चीज़ें और एक्टिवेटियू करवाने वाले है। समावेशे शिक्षा, सिलिफ शिक्षा, इंटीग्रल एजुकेशन, इंफुजिव एजुकेशन, इनके उपर हम लोग डिस्केश करते हैं। इसे पारे में टीचर्स के साथ में डिस्केशन होगा है। कुछ के स्टरीज हैं लीडर्शिप को लेकर हैं। जो हम लोग डिस्केश करने वाले हैं। और कुछ वीडियो प्लिप्स और लूवीज हैं। इसके तुप टीचर्स को बताया जाया है कि कैसे बोग और अपने जजी प्रस्ट को लेकर हैं। मानव सत्संग समीती तथा केबल बॉइस क्लब की ओर से बिरला मंदिर में 15 दिवसिय श्री राम कथा ग्यान यक का यूजन किया जा रहा है। मानव सत्संग समीती तथा केबल बॉइस क्लब की ओर से बिरला मंदिर प्रांगर में राम कथा ग्यान यक का यूजन किया जा रहा है। पंप्रादिवसिय इसधार में का यूजन को संपन कराने उच्चैन से संत यहां पधारे हैं जिनकी आगुवाई में यक को संपन कराया जा रहा है। सुबह यक का यूजन तथा शाम के बक्त संतो द्वारा प्रवचन दिया जा रहा है। पिछले 28 तरिक से, पिछले 28 मार्च से और 11 मार्च, 11 अप्रेल तक ये राम यग कारिक्रम के वूल टाउन के प्रवा मंदिर में, जो धुलापित प्रवा मंदिर है, उसमें आवहन किया गया है। आज अवहन के कारिक्रम सवात्वा और ये सांध्याकाल में पाजवे से रात्री साड़े नो गएता है। ये राम कथाय का आईजन होता है, जो कि अईध्या से आएवे हमारे स्वामी विवेकानन वहाजी हैं, उनके द्वारा ये कथावाचन के कारिक्रम होता है। कौकरिटिब कॉलेज के MSC final year के स्टून्स को Part 1 के छात्रों ने फियरवेल देकर उनसे मार्ग दर्शन की मांगी। कौकरिटिब कॉलेज में आज समारो बुर्बग MSC Part 1 के छात्रों ने अपने सीनियर को फियरवेल दिया। इस उसर पर साइंस डिपार्टमेंट के सभी होडी प्रोफेसर्स एवं खुद कॉलेज के प्रिंसिपल उपस दित थे पाथवन के चात्रों ने सिनियर चात्रों से मार्ग दर्शन देने की अपील भी की हमारे साथ लगाता जुरे रहने के लिए आप हमें योचूब पर जरूर सब्सक्राइब करें